तो बाइस सबको नमस्ते हो हम आए पतंगों की दुकानों यह देखिए जैसे कि लोगडाउन जबाद खुल गए हैं सारी तो यह रही हमारी लखी काइट सेंटर जहां पर आज हम खरीदें पतंगे तो देखें दोस्तों लखी वयाज कर रहा हैं अनबॉक्सिंग पतंगों त देखें का में पटंगे रहे लक़ाएन का यह करें देखिए अपनी दुकान में पतंगे लगाते होज्चवाएन अपलगां कीजिए कैसी प्यासी पाने निकल लहीं दोस्तों और यह जो बाक्स और आप लोग इंज़ा कीज़े बहुत सारी कलर में हर डिजाइन पर मिल लाएंगे आप लोगो तो बैया यह रहे कि दो फॉब ढूर यह देखिए यह अच्छो डीजान निकलके आती हुई यह एलो और बुलू पर यह भी रखें यह सारी देखिए सब्दी के जो भी रखें तो भाई अभी आप जो हम लोग यह देखे एक बहुत अच्छा डिजाइन जो हम लोग खरीदें वह आप लोगों घर जाके दिखाऊंगा तो अभी सौप पे देख लिजिए आप लोग क्या क्या माटेरियल है यहां पर तो अगया मैं तो यह कह रहा था कि अपने यहां पतं करता है पैंसों पर आप किस तरीके के सामान खरीद करके यूज करते हो तो छोटे छोटे ना कोई डिस्ट्रिक लेवल है नहीं कुछ भी भाई लेवल ही नहीं होता पतंगवाजी में पिर भी पतंगवाजी बहुत है हर जगह आपको ऑल ओवर इंडिया या इंडिया बाहर अब बच्चां से लेकर के बोड़ है लोगों तक तो देखिए यह नई डिजाइन आई एक तो पतंगवाजी पे केवल दो ही लेवल है एक छाट टाइप और एक ग्राउंड टाइप तो दोस्तों लखी बाई की दुकान साकेट नगर में उस्वानपुर कलोनी के पास है त तो लखी बाई की दुकान पर जरूर रहा है तो यह रही है एक देखिए डिजाइन लाल पे पीले मांगदार और अधिक तरफ जाई वाली बच्ची है तेखते हैं कोई नया निकलता तो आपको दिखाते हैं तो यह देखिए एक और नया डिजाइन लाल पे नीले मुड़ तो यह 500 रुपए की सो वाली पतंगें दोस्तों गारा है वह दो दिखाते हैं यह देख पा रहे होंगे जो कि मैं लाया हूं दुकान से लखी वाई तो इनको खोल लेता है दागा डीला हो चुका है दोस्तों लाने कविजा से तो तो मैं दिखा देता हूं कुछ मतलब कैसी पतक हैं लेकर आया हूं तो भाई यह रा पहला चोका देखे किसारी क्याई पतंगें देमज वाली हैं तो आप लोग देखें कहीं मैं एक एकर effort अड़ाता जता हूं तो यह यह हैं और यह यह पर आप लोग देखते जाएए हैं यह सारे डामेड होने वालीयों क्यों निर्ण अपर्स प्रेइए किसे च्वर्ण सभी तो यह शून हिल्ग करें ए reduzcan पतंगों की दुकान पे नई पतंगे लगा रहे थे तो जो उनकी पुरानी और डैमेज पतंगे थी वो सारी हमने खरी लिए उनसे तो यह देखिए यह रामपुर की पतंगे दोस्तों आपको इस्टाम ठीक जाएगी यह सारी रामपुर की पतंगे और जो लगी बैया नहीं तो देखते जाई और मैं बताता हूं कि यह मुझे कितने पड़ी क्या कैसा पड़ा तो देखे यह रामपुर की अच्छा पतंगे देखिए तो भाई वैसे हम लोग टेप लगा कि तो उडाते हैं तो यार थोड़ा जोड़ी लेंगे क्या जासा है तो यही सारी हैं दोस्त और ये कुछ पतंग हैं जो की अद्धी की हैं तो यही ती आभी मैंने अब लोगों दिखाते हूं आप और छालिस पतंग हैं पूरी की पूरी तो भाई मैं बता देता हूं प्राइज तो इसारीस पतंगे मुझे 100 रुप पड़ी और इसके साथ था तो मुझे भाई ने ट टेप बिदिया रुख यह दिखाता हूं तो यह देखें दोस्तों यह रहा वो टेप जो कि मैं लाया हूं तो यही सारे हैं दोस्तों पतंगें तो देखें और बताजिए कैसी लगें आप लोगों को